इस तरफ PALI के समीप केरला गांव में शराब के नशे में 30 साल के ताराराम बावरी ने अपने ही पैंसठ वर्षीय पिता पूराराम बावरी उर्फ चूराराम की गला काट कर हत्या कर दी। चूराराम पत्नी दरिया के साथ गांव में खेत की रखवाली का काम करता रहते थे। आरोपी बेटा ताराराम शराब का आदी है और वह कोई काम नहीं करता, जिसकी वजह से उसकी पत्नी भी घर छोड़कर चली गई है। वारदात के समय पूराराम के छोटे बेटे वाघाराम की पत्नी मौके पर ही मौजूद थी। वह अपने सास ससुर से मिलने के लिए आई थी। उसने बताया कि मैं बीमार सास को दवाई दे रही थी, तब ससुर पूराराम झोपड़ी के पास बैठे थे। इसी दरमियान जेठ ताराराम शराब के नशे में घर पहुंचे और नशे में देख आरोपी के पिता ने उसे टोका और कहा कि दिन भर शराब पीने और काम नहीं करने के चलते तुम्हारी पत्नी भी तुम्हें छोड़कर चली गई। पिता की कही बात से नाराज होकर ताराराम ने गुस्से में कूट से अपने पिता पर ताबड़तोड़ गर्दन पर वार कर दिया, जिसके चलते पिता की मौत हो गई। हत्या की चश्मदीद में बताया कि वारदात के बाद भी आरोपी कूट लहराकर सभी को मारने की धमकी देता रहा। इससे घबराकर जान बचाकर गांव में गई और ग्रामीणों को पूरी घटना की जानकारी बताई। इसका कहना है कि जेठ को फांसी की सजा होनी चाहिए।